नमस्कार दोस्तों सुरू चीवं की जम्याप का स्वागती आज हम नाश्टे के लिए बनाएंगे बन पाउ मसाला रेसिपी यहों बहुत ही टेस्टी और जटपड बनने वाला नाश्टा है अगर आप मेरे चानल पर नए है तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए और हमें कमेंट कीजिए तो चले बनाते हैं बन पाउ मसाला बनाने के लिए हम लेंगे बन पाउ कटा हुआ टोमेटों लेंगे एककटोरी, कटा हुआ पैज लेंगे एककटोरी चारपाच लेसन की कलियों को मैंने क्रश कर लिया है क्रश की भी हरी मिर्च लेंगे जीरा, ड्राई, लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर हरा धन्या का पाउडर हिंग पाव भाजी मसाला, नमक, थोड़े सा आद्रक मैंने कदुकस कर लिया है, तेल लेंगे बनपाव मसाला के लिए सबसे पहले मसाला बना लेते हैं मिने एक कड़े में दो चमश तेल को गरम होने के लिए रख दिया था तेल गरम हो जुका है इसमें डाल देते हैं चोटेक चमश राई चोटेक चमश जीरा हिंग डाल देते हैं थोड़ा सा अभी इसमें add करेंगे कटा हुआ पैज एक कटोरी, इससे अच्छे से mix करके लेंगे और इससे हल्का से ब्राउन कलर आने तक बून के लेंगे 3-4 मिनीट बाद इसका हल्का सा कलर चेंज हो चुका है, अभी हम इसमें add करेंगे क्रश्किवा लसन, कदुकस्किवा अद्रग, क्रश्किवी हरी मिर्च डाल देंगी दो चमच, आप अपने स्वात के अनुसर एड़ कीजिए और इसे अच्छे से मिक्स करके लिजिए अभी इसमें एड़ करते है घर पे बनाया हुआ हरद्धनिया का पाउडर, इसका विडियो मैंने अपने चानल पे डाला है, आप उसे भी देख सकते हो, इसे अच्छे से मिक्स कर लेते है, और यहाँ पर मैंने 1 चमच हरद्धनिया का पाउडर एड़ किया है, अभी हम इसमे और ऐड़ करेंगे कटा हुआ टॉमेटो एक कटोरी इससे चेह मिक्स करने के बाद मैक ऐसमें एड़ करते से मसालि हल्दी पाड़ोर टाल देते हैं चुद्धेक चमच मच कश्मिदी लालमिश हमेद तै आधा चमच पावभाजी मसाल्री तैम हम्चaces करते best मिक्स s यहाँ पे सभी चीजों को थोड़ा सा पकने देते हैं और चमच को ऐसे चलाते रहेंगे यहाँ पे टोमाटो अच्छे से पक चुके हैं और इस तरह से यह पारीक हो चुके हैं अभी यह मैशर लेंगे और इस तरह से इसे मैश करके लेंगे इसे 1.5 मेनीट के लिए मैश कर लेंगे, यह अच्छे से बन चुकी है, इसे एक बाचमे से मिक्स कर लेते हैं, कासको बंद कर देंगे, हमारा मसाला रेडी है, गैस पे हम तवे को गरम होनी के लिए रख देंगे, अभी हम बंपाव को कट कर लेते हैं, इस तरह से बीच में से इस तरह से बनपाव को कट करके लेना है अभी हम दूसरे बनपाव को भी कट कर लेंगे तो आच्छे से गरम हो चुका है अभी हम तवे पे डाल देते हैं देशी गी थोड़ा सा आपको बटर लेना हो तो भी चलेगा अभी हम जो बन्पाव की स्लाइस करके लिए है वो डाल देंगे और बन्पाव की स्लाइस को अच्छे से से के लेंगे साइड से थोड़ा सा गी भी छोड़ देंगे इस तरह से हम इने से के लेंगे अभी हम उपर से भी गी लगा के लेंगे और इन्हें पलट के लेंगे इस तरह से आप देख सकते हो यह बहुत यह अच्छे से सेक्के निकला है दोनु स्लाइस को मैंने पलट के लिया है अभी नीचे वाली जो स्लाइस रेती है उस पर मसाली को डाल देंगे इस तरह से मसाली को अच्छे से डालने के बाद अभी जो उपर की स्लाइस रेती है वो इसके उपर रख देते है और इसे हलके हातों से इसे प्रेस करेंगे चाकू की मदद से यहाँ पर यह अच्छे से सेक के निकला है यहाँ पर तयार है हमारा बन पाउ मसाला इसे प्लेट में निकाल के लेते हैं यह बहुत यह अच्छे से बना है आप देख सकते हो और एक बन पाउ मसाला बना लेते हैं यहां पर मैंने दो स्लाइस तवे पर डाल दिये हैं, उन्हें गी लगा कर इसे अच्छे से सेखके लेंगे इसे अच्छे से सेखने के बाद, अभी हम इसमें फिल करेंगे मसाला हमने यहाँ पे कश्मिडी लाल मिर्ष डाले थी जिससे की बहुत ही अच्छा कलर आया है अभी दूसरी स्लाइस भी रख देते हैं इसके उपर तैयारे हमारा बन पाउ मसाला इसे भी प्लेट में निकल लेते हैं आपे तयारे हमारा बनपाव मसाला, अभी हम इसे सर्व कर लेते हैं, एक प्लेट में रख देते हैं, बनपाव मसाला, अभी हम इसे उपर से थोड़ा सा मसाला लगाएंगे, इस तरह से, उपर से डाल देंगे कटा हुआ पैज, तयारे हमारा बनपाव मसाला, आपको यह रेस 15.